Hello everyone, welcome to our channel Old Tree Education. आज का हमारा टॉपिक है Taxonomical Aids. आज हम इस टॉपिक में समझेंगे Taxonomical Aids क्या होता है, क्या डिफरेंट डिफरेंट टाइप के Taxonomical Aids होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, और आप हमारी इस वीडियो में एंड तक बने रहिए ताकि आप इस इंपॉर्टेंट से टॉपिक को बहुत जल्दी और अच्छे से समझ पाएं। और एक चीज और, ये वीडियो हमारी दो पार्ट्स में आने वाली है, जिसका पार्ट नंबर वन हम आज कर रहे हैं। तो सबसे पहले समझते हैं हम Taxonomical Aids क्या होता है। क्या होता है Taxonomical Aids? एड जैसे जैसे हम सुना होता है first aid, first aid box क्या होता है? डॉक्टर के आने से पहले पहले जो हम फर्स्ट ट्रीटमेंट दे देते हैं, जिसको भी चोट लगी है या कुछ भी प्रॉब्लम हुई है, वही होता है फर्स्ट एड। यानी Taxonomical Aids क्या होता है? ये हमारे लिए एक फर्स्ट, जो फर्स्ट इन हैंड इंफॉर्मेशन दे देते हैं हमें किसी भी चीज के बारे में, कोई भी चीज है, कोई भी प्लांट है, कोई भी एनिमल है, उसके बारे में जो हमें तुरंत इंफॉर्मेशन चाहिए होती है कि उसके बारे में कोई डेटा है पहले या नहीं, तो वो जो फर्स्ट हमें इंफॉर्मेशन मिलती है वो इन्हीं से मिलती है, दैट इन्हें कहते हैं Taxonomical Aids. सबसे पहले Taxonomical Aids क्या होता है? Taxonomical Aids इसके लिए हमें क्या चाहिए होता है? सबसे पहले एक्चुअल स्पेसिमेन चाहिए होता है, क्योंकि अगर मुझे किसी प्लांट को डिस्क्राइब करना है तो मुझे वो प्लांट भी तो चाहिए होगा, बिना देखे मैं कैसे किसी प्लांट को डिस्क्राइब कर पाऊंगी। तो वही होता है, हमें एक एक्चुअल स्पेसिमेन चाहिए होता है, चाहे वो प्लांट हो चाहे वो एनिमल हो, उसका एक्चुअल स्पेसिमेन जो होता है वही हमारे लिए प्राइम सोर्स होता है। टैक्सोनॉमिकल एड में अगर आपसे पूछा जाए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, वो है हमारे पास एक्चुअल स्पेसिमेन का होना, तभी तो हम कर पाएंगे। और Taxonomical Aids में मेनली क्या होता है? प्रोसीजर होते हैं, एक तरह का प्रोसीजर होता है ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई करने का, या फिर टेक्निक्स होती है, डिफरेंट डिफरेंट तरीके होते हैं उन्हें प्रिजर्व करने के। ये सारी टेक्निक्स तो क्यों की जाती हैं? ताकि हम स्टोर कर सके, प्रिजर्व कर सके। क्या स्टोर करना है हमें? हमें उनकी इंफॉर्मेशन को स्टोर करना है, उनकी जो भी जानकारी है, हमें क्या पता चलता है उनके बारे, उनका बिहेवियर, उनका हैबिटेट, जो भी पता चलता है वो उनकी इंफॉर्मेशन है। और हमारा स्पेसिमेन, उसको भी अगर हम रख सकते हैं, देखिए लाइव तो हम प्लांट्स को ही रख पाते हैं, एनिमल्स को भी रख पाते हैं, जो भी चीजें हैं हमारी, कई बार ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो अब नहीं है, उन्हें हमने सॉल्यूशन में प्रिजर्व कर रखा है, वो सब वो हमारा स्पेसिमेन होता है। होप सो आपको Taxonomical Aids समझ में आ गया हो। अब हम आगे बढ़ते हैं। Taxonomical Aids कुल पांच प्रकार का है हमारी बुक्स में जो मेंशन किया गया है, तो उनमें से थ्री टाइप्स हम अभी करने वाले हैं, नेक्स्ट टू टाइप्स हम नेक्स्ट पार्ट में मैं लेकर आऊंगी। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे हर्बेरियम। क्या होता है हर्बेरियम? हर्बेरियम, हर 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 से आप याद रख सकते हैं हरा, हरा क्या होता है? प्लांट्स होते हैं, यानी हर्बेरियम होता है किनकी प्रिजर्वेशन के लिए होता है? हर्बेरियम प्लांट्स के प्रिजर्वेशन के लिए होता है, याद रखिएगा। इससे एनिमल्स का कोई लेना देना नहीं, हर्बेरियम सिर्फ प्लांट्स के प्रिजर्वेशन के लिए होता है, यानी सिर्फ प्लांट के स्पेसिमेन होते हैं। इसमें सबसे पहले हम प्लांट को क्या करेंगे? सबसे पहले हम प्लांट को कलेक्ट करते हैं। कलेक्ट किया कहीं से भी, मान लो मैंने कहीं से भी कोई प्लांट तोड़ लिया, सबसे पहले इसमें प्लांट को कलेक्ट किया जाता है, फिर उस प्लांट को ड्राई किया जाता है, एयर ड्राई किया जा सकता है कैसे भी, या फिर उसे धूप में रखकर उसे फिर उसे ड्राई किया जाता है। फिर उसके प्रेस कर दिया, जैसे प्लांट्स की कुछ फ्लावर्स बड़े उसे प्रेस कर दिया। जैसे हम डायरी में, आप लोगों को याद होगा, जैसे पहले लोगों को शौक होता था, आज भी शौक होता है कि डायरी में एक फूल रख देते हैं और फिर वो ऐसे रख देते हैं, तो किस तरह से वो ड्राइड और प्रेस्ड किस तरह की उसकी शेप आ जाती है, सेम वैसा ही प्रोसेस होता है हर्बेरियम में भी, बिल्कुल वैसा प्रेस कर दिया जाता है और इन्हें शीट्स पे प्रिजर्व कर दिया। यानी शीट्स पे जब मैंने लगाऊंगी, जैसे मैंने एक ड्राइंग बनाने की कोशिश की है, यहाँ पर मैंने एक प्लांट है, इसको यहाँ पर एक ये शीट है, उस शीट पे लगाया है मैंने इस प्लांट को, तो यहाँ पर टेप वगैरह की हेल्प से इस प्लांट को यहाँ पर एडजस्ट कर दिया जाता है। और लास्ट में इस प्लांट के नीचे यहाँ पर लेबल लिखा जाता है, लेबल। इस लेबल में क्या होता है, इस लेबल में इस प्लांट से रिलेटेड जितनी इन्फॉर्मेशन है वो दे दी जाती है। जैसे इस प्लांट को किसने कलेक्ट किया, इसका कलेक्टर कौन है, किस दिन इसे कलेक्ट किया गया, किस दिन इसे इस शीट पे लगाया गया, date of collection, place of collection, कहाँ से लाया गया ये प्लांट, ये इन्फॉर्मेशन इस लेबल में दे दी जाती है। इसीलिए हर्बेरियम को कहा जाता है क्विक रेफरल सिस्टम, कि बहुत जल्दी हम इनसे चीज़ें देखकर चीज़ें समझ सकते हैं। क्विक रेफरल सिस्टम कहा जाता है हर्बेरियम के लिए, और इस तरह से शीट पे होता है ये। होप सो आपको ये टॉपिक समझ में आ गया। अब हम आगे मूव करते हैं हमारे बोटेनिकल गार्डन्स पे। क्या होता है बोटेनिकल गार्डन्स? जैसे बोटेनिकल गार्डन नाम से बॉटनी, बॉटनी एक साइंस की ही ब्रांच होती है जिसमें हम प्लांट्स की स्टडी करते हैं। जो हर्बेरियम था वो भी प्लांट्स के लिए था, जो बोटेनिकल गार्डन्स होते हैं ये भी प्लांट्स के लिए होते हैं। यहाँ पर हमने प्लांट को ड्राई करके प्रेस करके प्रिजर्व करते हैं। यहाँ पर यही डिफरेंस है, यहाँ पर प्लांट्स को लिविंग एज इट इज रखा जाता है। जैसे हम गमला लगाते हैं, पॉट्स लगाते हैं, पॉट्स में जो प्लांट रखे तो जिंदा प्लांट्स होते हैं। उस तरह से जो बोटेनिकल गार्डन्स होते हैं लाइव प्लांट्स रखे जाते हैं, ट्रीज होते हैं, प्लांट्स होते हैं, उन्हें वैसे ही सॉइल में ग्रो किया जाता है, वैसे रखा जाता है बोटेनिकल गार्डन्स में, यानी कलेक्शन ऑफ लिविंग प्लांट्स। अब हम मूव करते हैं म्यूजियम की तरफ। क्या होता है म्यूजियम? म्यूजियम हम जाते हैं, कई सारे बड़े-बड़े म्यूजियम हैं, हम देखने जाते हैं। जैसे national, national botanical research institute, इसके बारे में बता रही थी मैं, ये हमारा बोटेनिकल गार्डन ये हावड़ा में है, बहुत बड़ा, इंडिया का सबसे बड़ा है botanical research institute. Museum, museum में जो रखा जाता है प्लांट्स और एनिमल्स को प्रिजर्व किया जाता है यहाँ पर, यानी म्यूजियम जो होता है ये इसमें प्लांट्स भी आ सकते हैं, एनिमल्स भी आ सकते हैं। कई डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हम लोगों ने भी बचपन में म्यूजियम देखे होंगे, जहाँ पर कई जगहों पर हम स्केलेटन देखते हैं, डिफरेंट डिफरेंट स्केलेटन रखे होते हैं, या फिर बड़े-बड़े जार बॉटल्स वगैरह होती हैं, उसके अंदर कोई डेड एनिमल है, किसी सॉल्यूशन में डाल रखा है, वो भी हम लोगों ने देखा होता है। वो जो डिफरेंट डिफरेंट तरीके का जो सॉल्यूशन होता है रखा जाता है उन्हें, वही होता है म्यूजियम में। म्यूजियम में देखिए, म्यूजियम में दो तरीके होते हैं रखने के, प्रिजर्व करने के। एक तरीका होता है ड्राई उसको रखना, और दूसरा तरीका होता है किसी प्रिजर्वेटिव सॉल्यूशन में रखना। जो इंसेक्ट्स वगैरह होते हैं उन्हें कई बार ड्राई ऐसे ही रख दिया जाता है, और कई बार उन्हें प्रिजर्वेटिव सॉल्यूशन के थ्रू भी डाला जाता है। जैसे प्लांट्स को भी हम एज इट इज रख लेते हैं, पर कई बार क्या होता है जैसे इंसेक्ट्स वगैरह उनका डिग्रेड होने के चांसेस, डिकम्पोज होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, तो उन्हें हम एक सॉल्यूशन में डालते हैं। उस सॉल्यूशन का नाम आपको पता होना चाहिए, वो सॉल्यूशन होता है फॉर्मेल्डिहाइड। कौन सा सॉल्यूशन होता है? फॉर्मेल्डिहाइड, जिसका फॉर्मूला मैंने लिख रखा है एच सी एच ओ। ये वही सॉल्यूशन है जो हमारे ग्लू वगैरह में भी यूज होता है, जो फेविकॉल वगैरह हम यूज करते हैं उसमें फॉर्मेल्डिहाइड यूज होता है। इसकी बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है। पेंट में भी यूज होता है, जो घरों में पेंट होता है उसमें भी फॉर्मेल्डिहाइड यूज होता है। और एक डायग्राम से इसको भी समझने की कोशिश करिए। ये जो मैंने यहाँ पर बना रखा है ये हमारा एक इंसेक्ट है जो कि इस सॉल्यूशन के अंदर है, और सॉल्यूशन कौन सा है इसके अंदर? फॉर्मेल्डिहाइड सॉल्यूशन है। और इसका यहाँ पर नीचे इसका नेम भी लिखा जाता है कि नेम, किसने इसको कलेक्ट करके रखा, क्या था इसका टाइम, कब इसे कलेक्ट किया गया, जो भी है वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर नीचे लिखी जाती है। इसका साइंटिफिक नेम भी लिखा होता है, कई बार कॉमन नेम्स भी लिखे जाते हैं जिस नाम से इसे जाना जाता है। और आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो जरूर देखिएगा जो आने वाली है जल्दी, taxonomical aids part number 2। तो like, share and subscribe our channel. Thank you.